Good morning students, welcome to your next Hindi class. Students, अभी तक हमने आ की मात्रा के कई नए शब्द आपने सीखे होंगे और जो मैंने आपको लिखने के लिए प्रैक्टिस के लिए दिए थे वो भी आपने उनका उच्चारण और उनको लिखना सीख लिया होगा। आज हम उन्हीं शब्दों के बीच में आ की मात्रा को कहाँ लगाना है और कैसे उसका उच्चारण करना है आपको मैं बताऊंगी। आइए अब हम इन शब्दों को ब्लैक बोर्ड पे देखते हैं। पहला शब्द है हमारा न। इसके बीच में अब हम आ की मात्रा जोड़ेंगे तो ये बनेगा, इसके बाद है मा, नाम। तो न के साथ जब हमने आ की मात्रा जोड़ी तो बना नाम। नाम कैसा होता है? किसी का भी कोई भी नाम हो सकता है, जैसे मीरा, काम्या, ज्योति, कोई भी नाम। नेक्स्ट हमारा शब्द है क डैश म। अब जहां हमने डैश लगाया वहां आपने आ की मात्रा जोड़नी है। इससे ये क्या बन जाएगा? क आ की मात्रा म, काम। काम कोई भी काम करना। ताला, त आ की मात्रा, ल आ की मात्रा। ताला तो आप जानते हैं ना, आप सबके घर में होगा ताला। अगला शब्द है हमारा र आ की मात्रा, ज आ की मात्रा, राजा। कहानियों में आपने पढ़ा है ना राजा। अगला शब्द है हमारा च आ की मात्रा, द और रा, चादर। चादर जो हम बिस्तर पे बिछाते हैं, रात को सोने के लिए भी ऊपर लेके सोते हैं। अगला शब्द है हमारा छा, छ आ की मात्रा, त आ की मात्रा, छाता। छाता आपने देखा है ना, सबके पास होगा रंग बिरंगा गोल जो हमें बारिश से बचाता है। अगला शब्द है हमारा बाजा। ब आ की मात्रा, ज आ की मात्रा, बाजा। बाजा बजाने में बच्चों, छोटे बच्चों को तो खासकर बहुत मजा आता है। अगला शब्द है हमारा बादल। ब आ की मात्रा, द और ल। आपने आसमान में देखे हैं ना, जब बारिश होती है काले काले बादल आ जाते हैं गड़गड़ करते हुए। अगला शब्द है हमारा बाजार। बा जा र, बाजार जाते हैं ना आप सब अपने मम्मी पापा के साथ खिलौने लेने। अगला शब्द है हमारा गाजर। ग आ की मात्रा, ज और रा। लाल लाल मीठी मीठी गाजर खाते हैं ना आप, सबको बहुत मीठी लगती होगी। इसी तरह हमने इन शब्दों की प्रैक्टिस करनी है अपनी हिंदी की फाइव लाइन नोटबुक पे, और इन शब्दों को पढ़ना भी है और लिखना भी है। अब मैं आपको एक और वर्कशीट दिखा रही हूँ जिसमें हमने ऐसे ही कई अन्य शब्दों को लिया है और उन शब्दों को चित्रों के साथ हमने मिलान करना है। चित्र को देखकर शब्दों से मिलान करें। अब पहला शब्द है आम। आम तो आप सबने देखा ही है। आम का रंग कैसा होता है? पीला। अब इन शब्दों में हमने आम ढूंढना है। आम कहाँ है? इसमें आम को, आम के चित्र को आम शब्द के साथ जोड़ना है। अगला चित्र है हमारा तबला। तबला बजाना आता है? सब बच्चों को शौक तो होता है। तो ये हम तबला शब्द ढूंढेंगे। इसमें ता से तबला, त, ये रहा। त, ब, ला, तबला। तो तबले के चित्र से तबला शब्द जोड़ेंगे। अगला चित्र है हमारा चावल। आप सबको चावल खाना अच्छा लगता है? व्हाइट व्हाइट कलर के जो चावल होते हैं। चावल, च च से शुरू होने वाला शब्द ढूंढेंगे। च च आ की मात्रा व और ला, चावल। अगला चित्र है हमारा बाजा। बा से कौन सा शब्द शुरू हो रहा है? बा से बहुत सारे हैं। अब हमें ध्यान से देखना है, बा और जा, जिनमें बा और जा आए। बाजा ये रहा। तो बाजे के चित्र को बाजा के साथ हमने ज्वाइन करना है। अगला शब्द है हमारा ताला। ये देखिए, अब आपने चित्र में देख लिया ना ताला। ताला कहाँ है? त से त से ये रहा ताला। तो इसे हम इसके साथ ज्वाइन करेंगे। अगला शब्द है बाला। बाला यानी कान में पहनने वाली बाली जो मम्मा पहनती हैं। अब इसमें बाला कहाँ है? बाला, ये रहा। इसे हम इसके साथ यहाँ पे ज्वाइन करेंगे। अगला शब्द है हमारा घड़ा। घ घ से घड़ा, ये रहा घ, अड़ा, घड़ा। अगला नेक्स्ट हमारा शब्द है बादाम। बा, दा और म, इसे हम इसके साथ ज्वाइन करेंगे। अब आपको ये सारे अपनी हिंदी की फाइव लाइन नोटबुक में कंप्लीट करना है और इसकी मैचिंग भी करनी है। ये आपका होम असाइनमेंट है। होप आप इसे अच्छे से करेंगे और इसकी खूब प्रैक्टिस करेंगे बोल बोल कर। Thank you and have a nice day.